हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब इन दिनों हर सुभा जब आप उड़ते हैं तो मन में क्या सवाल उड़ता है यही ना कि क्या आज कोरोना की मामले बढ़ेंगे या फिर इसमें कुछ कमी आएगी क्योंकि हर किसी को यह डर सता रहा है कि अगर कोरोना संक्रमित लोगों की संक्या बढ़ती है तो आने वाला वक्त और मुश्किल हो जाएगा यह डर अब और भी गंभीर हो गया है क्योंकि दिल्ली के निजामदीन में तबलीगी जमाद के हैटकौर्टर में पिछले दिनों जो हुआ वो पूरे देश के लिए बड़ी मुसीबत बन चुका है इस जमाद के लोग देश के 22 राज्यों में पहल चुके हैं यानि कोरोना का येव स्पोर्ट पूरे देश को अपनी चपेट में लेता जा रहा है और ये कितना खतरनाक होने वाला है इसका अंदाजा आप इन तस्वीरों को देखकर लगा सकते हैं जो मेरे साथ चल रही है ये तस्वीरे उस मरकश के अंदर की अब ही दिखेंगे आपको तस्वीरे जहां इटली से लेकर Theiland और ना जाने किन किन मुलकों के विदेशी एकटा हुए थे यह रही वो तस्वीर है यह तस्वीर है उसी मरकज की है जहां से निकले डेर सो से ज्यादा लोग कोरोना पॉजिटिव पाए जा चुके हैं डेर सो से ज्यादा और जिस तरह यह भीड यहां एकठा है उसे देखते हुए यह कहना गलत नहीं होगा कि अभी यहां से निकले कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या और बढ़ेगी और उनके कारण 22 राज्यों के लोग खत्रे में आएंगे हम आपको 22 राज्यों और उन राज्यों के शहरों को दिखाएंगे जहां जमाद से गए लोग पहुँचे आप ध्यान से देखिएगा कहीन में से आपका शहर ना हो इसी खत्रे से आगाह कराती मास्टर स्टोक की एक अवर स्टोरी है लेकिन उससे पहले पांच हैडलाइन्स दिल्ली के निजामुदीन मरकज में जमा थे 8,613 लोगों का अब पता चला है 6,252 लोग अपने राज्यों को लोट गए है दिल्ली के मरकज के 2,361 लोग निकाले गए हैं इनमें से 24 में कोरोना पॉजिटिव पाया गया है तमिलनारू में जमाद से लोटे 110 लोगों में कोरोना है तमिली की जमाद से देश के अलग अलग राज्यों में जाने वाले 165 सदस से कोरोना पॉजिटिव पाये गए हैं कई राज अब पता लगेगा वहाँ पर भारत में कोरोना से अब तक 1,966 लोग संक्रमित है अब तक 38 लोगों की मौत हो गई है सफेद रंग की चमचमाती हुई ये इमारत ही तबली की जमाद का हैटक्वाटर है दिल्ली के निजामुद्दीन की इसी छे मंजिला इमारत के अंदर से 2,361 लोगों को निकाला गए इस इमारत में इतने लोग रह रहे थे के उन सब को निकालने का काम खत्म होने में पूरे 36 घंटे लग गए यहां से निकाले गए 24 लोग अब तक कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं जबके इसी तबलीकी जमात के हजारों लोग देश के अलग-अलग हिस्तों में गए और वहां भी सैकणों इनकी वजह से संक्रमित हैं और सैकणों होने वाले हैं लेकिन मरकस की इस जमात में कोरोना का संक्रमन कैसे भैला ये समझने के लिए आपको इस मरकस के अंदर की तस्वीरे देखनी होंगी ये तस्वीरे आज सामने आई हैं देश में भले ही लॉकडाउन चल रहा हो दिल्ली में धारा 144 लगी हो चार से जादा लोग एक जगह पर जमान हो सकते हैं सरकारे सोशल डिस्टेंसिंग का पाठ पढ़ाते पढ़ाते ठक गई हो लोगों से तीन फीट की दूरी बनाने को कहा जा रहा हो लेकिन मरकस की इस तबली की जमात को इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता जमीन पर बिस्तर लगे हैं पहली नजर में या आपको रेलवे का प्लैटफॉर्म लग सकता है लेकिन ये है नहीं जहां तक नजर दोडाईए लोगी लोग नजर आ रहे हैं कुछ सो रहे हैं, कुछ जाग रहे हैं, कुछ पढ़ रहे हैं कुछ बाते कर रहे हैं और कुछ नमाज पढ़ रहे हैं सब के सब एक दूसरे के आसपास तीन फीट तो दूर, एक फीट की दूरी भी नहीं दिखती है जब अकल पर धर्म का परदा पढ़ा हो जब दिन रात दिमाग में ये भरा जा रहा हो कि कोरोना तो मुसल्मानों को दूर करने का एक बहाना है तो फिर सोचल डिस्टेंसिंग को कौन मानता है बस इस वफ की दुरूवत यह है कि एक तो मुश्रों का आगाद करो दूसरा काम यह है अल्लाह की वहदानियत को इसो ज़्यादा बेयान करो वरना अल्लाह की दात पर यकी न रखने वालों की चालें और उनकी इस्कीमे वो मुसल्मान को बीमारी से बचाने के बहाने से मुसल्मानों को आमिसे रोकने के लिए वो खालिब आ गई है उन्हें तर्कियम नदर आ गई यहीं पर हजारों की संख्या में विदेशी नागरिक भी मौजूद थे इनमें इटली, मलेशिया और इंडोनेशिया के नागरिक भी थे जहां कोरोना का बहुत जादा कहर है इसलिए तबलीक की इस जमात में कोरोना फैला इसके बाद ये लोग छोटे-छोटे जत्थों में पूरे देश में गए और हम ये सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रहे हैं हम आपको एक नक्षा दिखाने जा रहे हैं जिसके जर्ये आपको ये पता चलेगा कि निजामुद्दीन के मरकद से तबलीकी जमात के कितने सदस्य किन राज्यों में गए यहां से 855 लोग जम्मुकश्मीर गए जिनमें 19 कोरोना पॉजिटिव पाएगा और एक की मौकिए 17 लोग हिमाचर प्रदेश गए 9 लोग पंजाब गए 22 लोग हर्याना पहुँचे 37 लोग राजस्थान 13 लोग गुजराद 107 मध्यप्रदेश 109 लोग महराश्र गए जिनमें 2 पॉजिटिव पाएगे 342 करनाटर 69 केरल 1500 लोग तमिलनाडु पहुँचे जिनमें से 50 पॉजिटिव पाएगे और एक की मौद गए 21 लोग अंड़मान भी पहुँचे जिनमें 10 संक्रमित पाएगे 711 लोग आंदुप्रदेश गए जिनमें 43 कोरना पॉजिटिव गए 1200 तेलंगाना गए जिनमें 15 संक्रमित मिले और 6 लोगों की मौद गए 9 पुढ़ुचेरी गए जिनमें 2 संक्रमित पाएगे यहीं से 73 लोग पश्ची बंदाल भी गए 3 ओडीशा 37 जारखंट 162 पिहार और 500 लोग उत्तर प्रदेश भी पहुँचे 10 लोग मनी पुर भी गए जमात के 456 लोग असम गए दिल्ली में भी मरकस के 2361 लोग निकाले गए जिनमें 24 में कोरोना पॉजिटिव पाएगे और इस तरह से यहां शामिल होने वाले लोगों की संक्या होती है 8603 है जिनमें से 165 अब तक कोरोना से संक्रमित मिले है जिसमें एक मुख्य कारण है कि तबलीगी जमात के जो मेंबर्स थे वो देश में जब उन्होंने भ्रमन किया तो उसके द्वारा केसे फैले है केसे जम्मू काश्मीर से 23 कंफरम नए केसे तेलंगाना से 20 केसे आंधर प्रदेश से 17 केसे अंडमान निकोबार से 9 तमिलाडू से 65 केसे दिल्ली से 18 केसे और पुड़ी चेरी से 2 नए केसे इस ट्रांजिट्स रिलेटेड हिस्टी से पाए गए है अब पूरे देश में जमातियों को खोजने का काम चल रहा है जमातियों के मस्जिदों से पकड़े जाने के सबसे जादा मामले उत्तर प्रदेश से आ रहे हैं बुलन शेहर के एक मस्जिद में आसम के चौधे जमाति ठहरे हुए थे हापुर में भी तबलीकी जमात के 16 लोग मिले हैं जिनमें 9 विदेशी हैं सहरनपुर के देवबंध की मस्जिद से चौधे जमाति मिले जिनमें 12 इंडोनेशिया के लिए फिरोजबाद में भी एक मस्जिद से 7 जमाति पकड़े गए आगरा की कई मस्जिदों में निजामुद्दीन के 104 जमाति रुके हुए थे सभी को निगरानी में रखा गया है हाथरस में भी प्रशासन में कुल 19 जमाति पकड़े हैं मथुरा में भी जमात के 41 लोग आये थे शामली में भी 15 लोग मरकज में शामिल होकर लोटे थे मुदफर नगर में भी जमात के 28 संदिग्दों की तलास चल रही थे रामपुर में भी निजमुद्दीन से 5 जमाति आये थे सभी को कौरिंटीन किया गया है कानपुर में भी 22 जमाति मिले हैं जिनमें 8 विदेशी हैं कन्नौत की एक मस्जिद में जमात के 11 सद से पकड़े गये हैं लखनों में भी 20 लोग निजमुद्दीन के मरकत से लोटे थे प्रियाग राज में भी एक मस्जिद से 9 जमाति मिले थे जिनमें 7 विदेशी थे वहराईच में भी जमात के 17 विदेशी नागरिक पकड़े गये हैं बस्ती में भी निजामुद्दीन से लोटे 18 लोग पकड़े गए हैं जमात के लोग उत्राखन से भी पकड़े जा रहे हैं निजामुद्दीन के मरकद से नैनिताल के भी 8 लोग शामिल थे कोड़द्वार की दो मस्जिदों में भी 26 जमाती रह रहे थे हरियाना की बात करें तो यहां मेबात में जमात के 100 से जादा सदस मिले हैं इसके अलाबा पठोटी में भी एकी घर से 27 सदस से पकड़े गए अंबाला की मस्जिदों में 40 जमातियों को क्वारंटीन किया गया है दूसरे राजियों की बात करें तो राजिस्थान के भरतपुर से भी मुंबाई के 16 जमाती पकड़े गए जारकन के धनबात के एक मस्जिद से 11 जमातियों को आइसोलेट किया गया है गुजरात के भावनगर के 20 और सूरत के 71 लोग भी इस जमात में शामिल हुए थे इस तरह के अपराधित क्रिति को किसी भी तरह से न नजरदास किया जा सकता है और न माल किया जा सकता है तो मैं गारंटी से कहता हूँ यह आतंकी घटना है इसे कोरोना आतंक वाद आप कहेंगे चुकि जिस तरीके से महां इखटा हुए परसासन की सासन की चेतावनी के बाद परधान मंत्री जी के स्टेटमेंट दे रहा है आप को रोना मैं आपको यही बता रहा हूँ आप इसकी जाच कराईए इसकी जाच होनी चाहिए जाच होगी भी और यह 100% आप देखे कहा के लोग निकल रहे हैं इंडोनेशिया के लोग हैं बंगलादेश के लोग हैं मलेशिया के लोग हैं ऐसी लोग हैं जहां बैटके हिंदुस्तान क खिलाब साजी सरची जाती है